हेलो फ्रेंड्स, एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ मैं हूं प्रसाद गंता और आप दिख रहे हैं गिफ्टेड गुरु। तो चलिए जानते हैं वो इंटरेस्टिंग टॉपिक क्या है। First, how do babies breathe in womb? गर्भस्थ शिशु कैसे सांसें लेता है, यानी कि जो बच्चा माँ के पेट में होता है वो कैसे सांस लेता है। और सेकंड क्वेश्चन ये है कि why do newborn babies clench their fist? नवजात शिशु अपने मुट्ठी को हमेशा बंद क्यों रखते हैं? ठीक इस तरह जो आप नवजात शिशु को दिखोगे, जन्म होने के बाद एक दो महीना तक बच्चे ऐसे ही अपने मुट्ठी को बंद रखते हैं, इस तरह बंद रखते हैं। कभी कभार खुलते हैं लेकिन मैक्सिमम टाइम इस तरह ही बंद रखते हैं। तो फिर सवाल ये है कि ये नवजात शिशु अपने मुट्ठी को इस तरह बंद क्यों रखते हैं? इस सवाल का जवाब जानना है तो आपको साइंस के पास जाना पड़ेगा और साइंस के पास इस तरह का जवाब है। तो देखो, एग्जैक्ट एग्जैक्टली इस तरह ही पेट में रहता है बच्चा, ठीक है ना, एग्जैक्टली इस तरह रहता है। ये जो दिख रहे हो, ये जो पाइप, इसको कहते हैं उम्बिलिकल कॉर्ड, और ये जो बच्चा दिख रहे हो इसको फीटस कहते हैं, ठीक है ना। और ये एक बैग में ऐसे फ्लोटिंग स्टेट में रहता है। ऐसे तो समझ में नहीं आएगा, लेकिन आपको समझाने के लिए मैं इतना सेक्शन को काट के अलग कर दे रहा हूँ, ठीक है ना, तो आपको हर एक पार्ट दिखने लगेगा। तो चलिए इसको काट के अलग करते हैं। अभी काट कर अलग कर दिया गया है, ठीक है ना। और ये जो चीज़ देख रहे हो ये उनका बैग है जहाँ पर ये शिशु है, ठीक है ना। इसको हम कहते हैं फीटस, शिशु, गर्भस्थ शिशु है। इसके बाद ये जो चीज़ आप देख रहे हो ये, ये आपका प्लासेंटा है। और ये जो बैग दिख रहे हो अंदर से कुछ नीला कलर का लाइन जो दिखाई दे रहा है, ये आपका amniotic sac है। और ये सर्विक्स से वेजाइना है, ठीक है ना। इसके बारे में reproduction चैप्टर में आप पढ़ोगे, reproduction चैप्टर के बारे में कुछ अगर ज्ञान होगा तो इसका फंक्शन आपको पता होगा। अभी हम लोग को जाना है इसके बारे में। तो समझ लो कि यहाँ पे जो पार्ट्स दिखाई दे रहा है, ये पार्ट्स में सबसे नाजुक, सबसे डेलिकेट कौन होगा? आप कहोगे कि सर ये फीटस ही डेलिकेट होगा, ये जो शिशु है ना बहुत नाजुक होगा, लेकिन ये गलत है। एक्चुअली ये इतना पार्ट्स में सबसे ज़्यादा डेलिकेट अगर समझा जाए, सबसे नाजुक अगर समझा जाए तो ये है amniotic sac. Amniotic sac क्या है? ये जो दिख रहे हो ना नीला कलर का लाइन, एक थैली, इसको कहते हैं amniotic sac. ये बैलून की तरह है और उसके अंदर कई सारे लिक्विड भरा हुआ है, ठीक ना। और लिक्विड में ये जो बेबी दिख रहे हो, ये बेबी क्या होता है, फ्लोटिंग स्टेट में रहता है।
ये लिक्विड किससे बना हुआ है? ये लिक्विड वाटर से salt, mineral, protein, carbohydrate, lipid, phospholipid and urea से बना है। इतना सारे सामान से ये बना हुआ है। उसके बाद कई सारे एंटीबॉडी भी इनमें शामिल है, ठीक है ना। ये इस प्रकार का लिक्विड है और ये एक बैग में, ये amniotic sac में 600 ml से 800 ml का लिक्विड भरा हुआ होता है और वो उतना लिक्विड के अंदर ये बेबी क्या करता रहता है, फ्लोटिंग होता रहता है, तैरता रहता है, ठीक है ना। किस तरह तैरता रहता है? इस तरह तैरता रहता है। ये जो देख रहे हो ना लेयर, ये आप लोग का amniotic sac है और बीच में amniotic fluid भरा हुआ है और उसके अंदर एक बेबी क्या है, फ्लोटिंग स्टेट में है। जैसे कि मान लीजिए आपने बैलून में पानी भर दिया हो और उसके अंदर एक छोटा सा मेढक को छोड़ दिया हो, तो बैलून क्या हो जाएगा, amniotic sac हो जाएगा और उसमें जो पानी होगा वो amniotic fluid हो जाएगा और जो मेढक होगा वो हमारे बच्चे होंगे, ठीक है ना, शिशु होंगे, गर्भस्थ शिशु होंगे। तो अभी चलते हैं नेक्स्ट टॉपिक की ओर, फिर से वही डायग्राम की ओर। यहाँ पे दो क्वेश्चन को सॉल्व करते करते एक दो और इंटरेस्टिंग चीज़ें आपको बता दूँ कि यहाँ पे जो है ना, पहला क्वेश्चन क्या था हमारे कि ये जो गर्भस्थ शिशु कैसे सांस लेता है। भाई यहाँ पे एक कॉमन सी बातें हैं, कॉमन सेंस की बातें हैं, एक लॉजिक लगा के आप समझ सकते हो कि जहाँ पे इतना सारे लिक्विड भरा हुआ है, लिक्विड के अंदर कोई सांस ले सकता है क्या? कभी संभव ही नहीं है। तो फिर ये सांसें कैसे लेता है? आपको समझ में आना चाहिए कि सांस हम क्यों लेते हैं। सांस इसलिए लेते हैं, ब्रीथ क्यों करते हैं? ब्रीथ हम लोग इसलिए करते हैं ताकि हम उसको ये जो है ना ऑक्सीजन को ऑब्टेन कर सकें, ठीक है ना, इसीलिए हम ब्रीथ करते हैं। अगर मान लीजिए हमको ऑक्सीजन डायरेक्ट अगर मिल जा रहा है तो ब्रीथ करने की कोई ज़रूरत है ही नहीं है, है कि नहीं? एग्जैक्टली इस तरह ही यहाँ पे जो शिशु है, ये शिशु ब्रीथ करना चाहिए था लेकिन ये ब्रीथ नहीं कर रहा है। इसका मतलब इसको ऑक्सीजन कहीं से सप्लाई हो रहा है, है कि नहीं? तो जानते हैं कि यहाँ पे जो मदर है, मदर जब ब्रीदिंग करती हैं तो उसी टाइम ऑक्सीजन लेती हैं, तो ये ऑक्सीजन इनके पास आ जाता है, इसके पास प्लासेंटा के पास आ जाता है। प्लासेंटा क्या करता है, ये जो कॉर्ड दिख रहे हो ना, इसको कहते हो उम्बिलिकल कॉर्ड, ठीक है ना, उम्बिलिकल कॉर्ड कहते हैं। और ये प्लासेंटा वो ऑक्सीजन को उम्बिलिकल कॉर्ड के थ्रू से ये जो गर्भस्थ शिशु के पास भेजेगा, सप्लाई करेगा। तो अभी क्या हुआ, गर्भस्थ शिशु को ऑक्सीजन मिल गया, ठीक है ना। तो अभी इसको सांस लेने की ज़रूरत नहीं है और सांस लेता भी नहीं है। हमारा पहला क्वेश्चन एकदम क्लियर हो गया कि गर्भस्थ शिशु सांस नहीं लेते हैं, इसको जो ऑक्सीजन की ज़रूरत होती है ना, तो वो ऑक्सीजन प्लासेंटा को आता है और प्लासेंटा क्या करता है, उम्बिलिकल कॉर्ड के थ्रू से ये बच्चे की ओर सप्लाई कर देता है, ठीक है ना। अभी सेकंड सवाल ये है कि सर इन ये कैसे खाना खाता है?
एक्चुअली ये खाना भी नहीं खाएगा क्योंकि यहाँ पे कुछ खाना ही नहीं तो खाएगा क्या है। तो हम लोग खाना क्यों खाते हैं? खाना इसलिए खाते हैं कि हमको न्यूट्रिएंट मिलता है, ठीक है ना। हम खाना क्यों खाते हैं? न्यूट्रिएंट पाने के लिए खाते हैं। अगर आपको अगर डायरेक्ट न्यूट्रिएंट ही दे दिया जाएगा तो कोई किसी खाना को, खाने को मन करेगा क्या? नहीं करेगा। ऐसे ही जब इधर से मदर खाना खाती है तो वहाँ से न्यूट्रिएंट क्या होता है, यहाँ तक आ जाता है, प्लासेंटा तक, ठीक है ना। ये प्लासेंटा क्या करेगा, वो सब न्यूट्रिएंट को उम्बिलिकल कॉर्ड के थ्रू से बच्चे के बॉडी तक पहुँचा देता है, ठीक है ना। ये जो न्यूट्रिशन है इसको सप्लाई हो जाता है। कौन कराता है? प्लासेंटा कराता है, ठीक है ना। अभी यहाँ पे देखें कि प्लासेंटा दो प्रकार का रोल निभाया, एक तो ऑक्सीजन सप्लाई किया, दूसरा न्यूट्रिशन सप्लाई किया। अभी बोलोगे सर यहाँ पे न्यूट्रिशन आ गया और ऑक्सीजन आ गया, इसके अंदर से इसके बॉडी से कुछ वेस्ट मटेरियल भी तो जनरेट हो रहा है। हमारे बॉडी के अंदर जो वेस्ट मटेरियल जनरेट होता है तो वो पसीना के थ्रू से बाहर निकलता है या फिर यूरिन के थ्रू से या फिर टॉयलेट के थ्रू से वो बाहर निकलता है। तो ये बच्चे के शरीर में जो वेस्ट मटेरियल जनरेट होगा तो वो कहाँ जाता है, कैसे होता है? तो बहुत बढ़िया क्वेश्चन है कि इसके बॉडी से भी वेस्ट मटेरियल जनरेट होता है, रिलीज होता है, लेकिन वो वेस्ट मटेरियल ये उम्बिलिकल कॉर्ड से होकर यहाँ तक आकर यहाँ पे सेव हो जाता है। वो क्या है? प्लासेंटा। तो यहाँ पे किडनी की तरह भी ये काम कर रहा है। देखो यहाँ पे लंग्स की तरह काम किया, स्टोमक की तरह काम किया, अभी किडनी की तरह भी काम करता है, यानी कि पूरा ऑल इन वन है, ठीक है ना। कौन? ये प्लासेंटा। और ये इनको एकदम अच्छा चीज़ प्रोवाइड भी कर रहा है और गंदा चीज़ इनके शरीर से बाहर भी निकाल दे रहा है, है ना। आप लोग बोलोगे सर ये इतना बढ़िया सब काम कर रहा है तो हमको थोड़ा सा इसका ओरिजिनल पिक्चर भी तो दिखा दीजिए। ठीक है, मैं आपको एक ओरिजिनल पिक्चर भी दिखा दे रहा हूँ। ये देखिए, ये रहा प्लासेंटा का एक ओरिजिनल चित्र, ठीक है ना, एक फोटो है। और ये जो चीज़ दिख रहे हो ये उम्बिलिकल कॉर्ड है, ठीक है ना। जब बच्चा पैदा होता है तो ये कॉर्ड के साथ ही पैदा होता है, ठीक है ना। और ये कॉर्ड को क्या किया जाता है, इतना काट दिया जाता है और यहाँ पे क्लिप लगा दिया जाता है, ठीक है ना। और ये जो प्लासेंटा है इसको फेंक दिया जाता है या फिर कहीं पे गाड़ दिया जाता है, ठीक है ना। ये दिखने में एक छोटा सा मांसपेशी की तरह दिख रहा है, एक छोटा सा मसल की तरह, मीट की तरह दिख रहा है, लेकिन ये बहुत बड़ा रोल निभाता है एक बच्चे का डेवलपमेंट और एक बच्चे को केयर करने के लिए ये बहुत बड़ा रोल निभाता है, ठीक है ना। तो चलिए चलते हैं फिर से वही डायग्राम की ओर। अभी तो हमको आंसर मिल गया कि ये जो गर्भस्थ शिशु है ये खाता नहीं है, इनको न्यूट्रिशन प्रोवाइड किया जाता है, ये ब्रीदिंग नहीं करता है, सांस नहीं लेता है, इनको ऑक्सीजन सप्लाई किया जाता है। तो अभी हमारा सेकंड क्वेश्चन था कि ये गर्भस्थ शिशु अपने मुट्ठी को हमेशा बंद क्यों करके रखता है।
है ना। तो ये क्वेश्चन को जाने से पहले आपको बता दूँ कि ये जो amniotic sac है, ये amniotic sac एकदम नाजुक होता है, बहुत ही डेलिकेट होता है। इसके अंदर जो लिक्विड होता है वो बहुत सारी चीज़ों से बना हुआ होता है, जो कि मैं अभी बताया हूँ, है ना। और एक बात बता दूँ कि ये जो लिक्विड है बहुत बड़ा रोल निभाता है। क्या है ये? तो क्लियर फ्लूइड है और ये क्या करता है, ये रूम का टेम्परेचर यानी कि ये जो बेग का टेम्परेचर को रेगुलेट करता है। और बच्चे का जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है और लंग्स जो होते हैं, रेस्पिरेटरी सिस्टम, उसको यह क्या करता है, डेवलप करता है, ठीक है ना। और दूसरा चीज़ें हैं, ये जो लिक्विड है इसमें जो भरा हुआ है वो क्या करता है, प्रोटेक्ट भी करता है, ठीक है ना। प्रोटेक्ट कैसे करेगा कि ये जो अम्बिलिकल कॉर्ड इनके शरीर में लपेट जाएगा तो ये मर जाएगा ना, लेकिन यहाँ पे जो लिक्विड होता है तो ये फ्लोटिंग करता रहता है, जिसके वजह से ये प्रोटेक्टेड रहता है। और दूसरा चीज़ें, मान लीजिए कि यहाँ पे किसी ने चोट मार दिया, ठीक है ना, किसी ने धक्का मार दिया या फिर किसी भी कारण से किधर से आया चोट लगा पेट में, तो उसी टाइम इनको चोट नहीं लगेगी। ये क्या होगा, यहाँ पे जो लिक्विड भरा होगा ना, तो वो लिक्विड की वजह से ये सुरक्षित रहेगा, ठीक है ना, प्रोटेक्टेड रहेगा। तो यहाँ पे प्रोटेक्ट कर रहा है, टेम्परेचर को रेगुलेट कर रहा है, न्यूट्रिशन दे रहा है। और यहाँ पे कई सारे एंटीबॉडी भी होता है, <clears throat> कई सारे एंटीबॉडी भी होता है जो कि बीमारी से बचाता है, कई सारे बैक्टीरिया से बचाता है। लेकिन याद रहे कि यहाँ पे वायरस को बचा नहीं सकता, ठीक है ना। ये जो लिक्विड है वायरस को बचा नहीं सकता है। ये प्लासेंटा भी ऐसे ही है कि बैक्टीरिया से बचाता है, ठीक है ना, और कई प्रकार का माइक्रो ऑर्गेनिज्म से बचाता है। ये amniotic fluid ये सारे के सारे रोल निभाता है। तो जब बच्चा हाथ को खुला रखेगा तो उनके हाथ में एकदम शार्प नाखून होते हैं, तो ये जो मूवमेंट करेगा उसी टाइम किसी भी हाल में अगर थोड़ा सा यहाँ पे चोट लग जाएगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे डैमेज हो सकता है। और अगर तेज़ी से अगर चोट लगा यहाँ पे या फिर यहाँ पे, तो क्या होगा, वो ब्रेक होके सारे के सारे लिक्विड बाहर निकल जाएगा। अगर बाहर निकल जाएगा तो क्या होगा, ये बच्चा का डेथ हो सकता है, मर भी सकता है ये, ठीक है ना। और ये उम्बिलिकल कॉर्ड जो है ना, इसके शरीर में चिपक जाएगा, यहाँ पे चिपक गया तो एकदम ख़त्म हो जाएगा, है ना। तो इसी के चलते यहाँ पे ये जो लिक्विड है ये बच्चा के लिए क्या है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। और ये जो amniotic sac भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये नाखूनों को लग जाएगा तो दिक्कत तो होगा ना, है कि नहीं। और सेकंड पॉइंट ये है, अगर मान लीजिए इतना पर्सन इनके नाखून से कट के आ गया और यहाँ पे मान लीजिए सट गया, चिपक गया, ठीक है ना, तो क्या होगा, ये बच्चा का बॉडी तो ग्रो करेगा, ग्रोथ होगा, डेवलपमेंट करेगा, शारीरिक विकसित तो होगा, लेकिन ये वाला पर्सन विकसित नहीं होगा, ठीक है ना, यहाँ पे डेवलपमेंट नहीं होगा। यानी कि ये जो बच्चा पैदा होगा ये क्या हो जाएगा, अपाहिज हो जाएगा, है ना। अगर मान लीजिए इतना ही पर्सन अगर उधर से थोड़ा सा पर्सन अगर निकल के आके आंख में अगर लग गया तो क्या हो जाएगा, ये आंख का ऊपर वाला जो कवर है ना, ये पूरा एकदम चिपक जाएगा पूरा एकदम, और एक अजीब टाइप का बच्चा पैदा हो जाएगा, है ना। तो कुल मिला के बात करें अजीब अजीब विकलांग बच्चे सब पैदा हो जाएंगे, है ना। तो इसी के चलते देखो नेचर का क्या कारनामा है। ये साइंस ने नहीं बनाया, साइंस तो बस डिस्कवरी कर रहा है इस नेचर कैसे बनाया है। जो कुछ भी बना रहा है नेचर कुछ सोच समझ के नेचर बना रहा है, ठीक है ना। नेचर ने बहुत कुछ सोचने के बाद ये बच्चा का नाखून से ये amniotic sac को बचाने के लिए इनका हाथ को एक मुट्ठी में कन्वर्ट कर दिया है, ठीक है ना। जिसकी वजह से ये बच्चा अपने मुट्ठी को हमेशा बंद करके रखता है ताकि इनका नाखून यहाँ पे किसी प्रकार का चोट ना पहुँचा दे, ठीक है ना। तो थोड़ा सा इस पिक्चर को देखो, जब इस पिक्चर को दिखोगे तो कुछ डिफरेंस आपको पता चलेगा। ये हम लोग का मुट्ठी है, ठीक है ना, और ये क्या है, एक छोटा बच्चा बच्चा का मुट्ठी है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखोगे हमारा मुट्ठी में नाखून बाहर की ओर निकला हुआ है, लेकिन इनका मुट्ठी में सारे के सारे नाखून एकदम अंदर की ओर हैं, ठीक है ना। तो इसे ये पता चलता है कि हमारे जो नेचर है इस तरह मुट्ठी इसीलिए बनवा दिया कि ताकि इस नाखून की चोट से amniotic sac डैमेज ना हो जाए, ठीक। तो अभी आप पूछोगे सर ठीक है हाथ के नाखून से ना बचा पाए मुट्ठी बना के, लेकिन पैर में भी तो, पैर की उंगली में भी तो नाखून है, तो उससे कैसे बचेंगे? तो एग्जैक्टली सही बात है, बढ़िया क्वेश्चन है। तो यहाँ पे देख लो, जब छोटे बच्चों का पैर देखोगे ना तो उसमें इस तरह का नाखून देखने को मिलेगा। ये जो नाखून है ना एकदम अंदर दबा हुआ है, ठीक है ना। और ये जो मसल्स दिख रहे हो, ये मसल्स ऊपर की ओर उठा हुआ है, ठीक है ना। ये नीचे की ओर दबा है और ये जो मसल्स हैं ये मसल्स ऊपर की ओर उठा हुआ है। तो ये नाखून जो नीचे दबा हुआ है और सामने उठा हुआ मसल्स है, तो वो कैसे amniotic sac को डैमेज कर सकता है? कभी संभव ही नहीं है, ये इम्पॉसिबल है कि नहीं। तो यहाँ पे पैर में इस तरह का कंडीशन अप्लाई हो चुका है। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक बाय।